नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूं आपकी वही अंजलि। मंजिलें तेरे अलावा भी गई हैं, लेकिन जिंदगी और किसी राह पर चलती ही नहीं। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज जिनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए अब शुरू करते हैं। दुष्ट इंसान की मीठी बातों पर कभी भरोसा मत करो, वो अपना मूल स्वभाव कभी नहीं छोड़ सकता, जैसे शेर कभी हिंसा नहीं छोड़ सकता। संकट के समय काम आने वाला मित्र कहलाता है। सुख में तो सभी साथ देते हैं, पर दुख का साथी ही सच्चा साथी कहलाता है। ऐसे साथी हमेशा सम्मानित होते हैं। आपको भी दूसरों के दुख में साथ देना चाहिए और आप उनसे ही मित्रता रखें जो मुसीबत के समय में काम आए। दिल बड़ा रखिए और लोगों को माफ कर दीजिए, पर समझ इतनी रखिए कि दोबारा उन पर भरोसा मत करें। खेल जो भी खेलो, दिमाग से खेलना, जीत जाओगे, दिल को बीच में लाए तो हार जाओगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है लकी कलर रहने वाला है वो रहेगा आज के दिन रेड कलर, और जो लकी नंबर रहेगा वो रहेगा नंबर सिक्स रहेगा। सितारे कहते हैं कि जो आज है वो आपके लिए दिन बहुत ही लंबे समय से पेंडिंग पड़ी यात्रा की योजना को मूर्त रूप देने का हो सकता है। यानी कि आज जो है बहुत ही ज़्यादा आपने प्लानिंग जो की हुई थी पहले काफ़ी दिनों से या लंबे समय से, उसको जो है आज आपको जो है एक प्रैक्टिकली तरीके से करने का आज मन बना सकते हैं, तो आप ज़रूर कीजिएगा इसे। आज आप किसी बिजनेस ट्रिप पर भी जा सकते हैं, याद रखिए लोकल होगी। इसी के साथ ही आपको जो है लाभ भी होगा इस ट्रिप से, और कुछ लोगों के लिए ये जो समय है आपको खुद के लिए और परिवार के लिए रिजर्व रखने का होगा। आज परिवार के साथ कुछ अच्छी यादें इकट्ठा कर सकते हैं और आपके कार्य की काफ़ी प्रशंसा भी की जा सकती है। समय के हिसाब को देखते हुए आज जो है सितारे कहते हैं कि परिणाम जो है बहुत ही सुखद रूप मिलेंगे, यानी कि बहुत बढ़िया मिल सकते हैं। आज बेटे के करियर के संबंध में अनुकूलता रह सकती है। अगर कोई भाई या चाचा के साथ काम कर रहे हैं तो पर्याप्त रूप से आज आपको संभल कर भी रहना होगा। उन्नति से संबंधित जो है किसी शुभ समाचार की आज आपको प्राप्ति हो सकती है। आध्यात्मिक क्षेत्र से जुड़े किसी अनुभवी व्यक्ति का आज आपको सानिध्य मिलेगा। याद रखिए उनका सानिध्य जो है बहुत ही बढ़िया रहेगा आपके लिए। काफ़ी जो अच्छा रुझान आपका धार्मिक क्षेत्र में हो पाएगा और आप जो हैं आध्यात्मिक उन्नति कर पाएंगे।
स्टूडेंट्स अपने लक्ष्य के प्रति जो है आज फोकस बनाए रखेंगे और उनका परिणाम भी उचित ही होगा अगर आपका फोकस बरकरार रहता है। आर्थिक मामलों में सावधानी बरतिएगा। भाइयों से संपत्ति या बंटवारे से रिलेटेड आज झगड़ा हो सकता है और याद रखिएगा, झगड़ा किसी भी चीज़ का हल नहीं है, तो आज झगड़े का हल आप खुद कर सकते हैं। इससे जो है आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। आप दोनों में जो है रिश्ते मजबूत बन जाएंगे अगर आप सही तरीके से फैसला करेंगे। आपसे संबंधों को जो है तोड़ना नहीं है आपको। युवा वर्ग अपने कैरियर के साथ किसी प्रकार का समझौता मत कीजिएगा। साथ में आज सितारे ये भी कह रहे हैं कि आज का जो दिन है वो आपके लिए बहुत ही अनुकूलता वाला भी हो सकता है। आज लोग आपके तरीकों को अपनी कार्यशैली में प्रयोग ला सकते हैं। आज के दिन आपका थोड़ा जो है वो भी संभल कर भी चलना होगा। आज आपको अपने काम की गति जो है धीमी रखनी चाहिए। काम आपके सिर पर रहेंगे जिसे आपको करना चाहिए जल्दी से जल्दी। और हाँ, ज़्यादा भी जल्दबाजी मत कीजिएगा कि सब कुछ गड़बड़ी कर दें आप, ज़रा नॉर्मल स्पीड रखिएगा। आप जिम्मेदारियों को फिर से देखना और प्राथमिकता देना चाहेंगे। ध्यान आपको अपना कायाकल्प करने में मदद कर सकता है। जो काम पिछले कुछ समय से रुका हुआ था या अटका हुआ था उसके पूरे होने का योग बन रहा है। आपकी योग्यता, आपकी प्रतिभा खुलकर लोगों के सामने आ जाएगी और अपने प्रतिद्वंदियों पर सफलता और विजय प्राप्त कर लेंगे। लेकिन अपने गुस्से पर ज़रा काबू रखिएगा। अगर आप बहुत ही शांति में तरीके से काम करेंगे तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। कई बार जल्दबाजी या ज़्यादा उत्साह में बना बनाया खेल बिगड़ सकता है। याद रखिए, ऐसा मत कीजिएगा, जिससे पारिवारिक सुख शांति भंग हो सकती है। अपने लक्ष्य के प्रति पैनी नज़र भी बनाकर रखिएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिजनेस और करियर की। तो ग्रह नक्षत्र कह रहे हैं कि कार्य विस्तार की योजनाएं जो हैं उन पर ज़रा काम कीजिएगा, बखूबी काम कीजिए, फोकस ज़रूर कीजिएगा। आज आपको जो है शहर से बाहर किसी की मदद भी मिल सकती है, लेकिन जो है साथ ही में उस योजना पर दोबारा परीक्षण ज़रूर कीजिएगा। नौकरी में हल्की फुल्की आज परेशानियां आ सकती हैं और आप अपना बुद्धिमत्ता और विवेक से परेशानियों को हल भी कर सकते हैं। आज जो है बॉस के आप काफ़ी सारे काम निपटा सकते हैं, जिससे बॉस काफ़ी खुश हो जाएंगे। आपकी सैलरी बढ़ाने का भी उनका मन बन सकता है। आज आपके पास काम का बहुत ही दबाव भी रहेगा। आपको अपनी क्षमता भी बढ़ानी चाहिए। व्यापार के विस्तार से संबंधित जो है नई संभावनाओं पर विचार होगा। अपना पूरा जोर जो है आपको मार्केटिंग में लगाना होगा और अपने प्रोडक्ट्स के प्रमोशन में लगाना चाहिए। नौकरी में जो अधिकारी है आपके काम से संतुष्ट रहेंगे। सहकर्मियों का सहयोग मिल सकता है। साथ काम करने वाले भी आज के दिन बहुत ही बढ़िया रोल निभा पाएंगे, आपकी मदद बखूबी कर पाएंगे, जिससे आपको बहुत ही बढ़िया फील होगा कि आपके साथ ही आपके साथ है। आज आपको अपनी मेहनत का भी पूरा पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिल सकता है।
इसके साथ ही आज जो है, आज थोड़ा मिला जुला समय भी कहते हैं सितारे आपके कि कहीं ना कहीं खर्चा भी होगा और आमदन भी होगी। आज दोनों चीज़ों में बैलेंस बनाकर रखना पड़ेगा आपको। याद रखिए कि खर्चा जो है ज़्यादा मत कीजिएगा। आज खर्चा जो है स्पेशली लेडीज़ कर सकती हैं घर में, तो थोड़ा जो है आज आपको जो है लगान लगानी होगी। तो चलिए अब आगे बढ़ते और बात करते हैं आज की जो है लव लाइफ के बारे में। लव लाइफ कहती है कि आज पारिवारिक सुख शांति में बढ़ोतरी होने वाली है, बल्कि हो रही है। घर में किसी मांगलिक अवसर की संबंधी योजनाएं भी बनती रहेंगी। आज आपका फोकस और प्रोफेशनल से ज़्यादा पर्सनल लाइफ पर ध्यान हो सकता है। काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड करने का सोच विचार बना सकते हैं अपने साथी के साथ। आज रिश्तों के लिए निकालना समय जो है आपके लिए बहुत ही मुश्किल हो सकता है। अत्यधिक व्यस्तता के कारण आप जो है उनसे दूर रहेंगे, इसलिए आप पूरे दिन में इस बात का खेद करते रहेंगे कि मैंने उनके साथ संबंध आज जो टाइम है वो स्पेंड नहीं किया। तो आप ज़रा इस सोच विचार से रह सकते हैं। आपको चाहिए कि एक दिन अपने पार्टनर के लिए रखिए, उनको ज़्यादा से ज़्यादा समय दीजिए ताकि जो है आप एक दूसरे को समझ सकें और आपकी जो बॉन्डिंग्स हैं वो पहले से भी ज़्यादा मजबूत बन सकते हैं। हाँ, जो लोग सिंगल्स हैं वो आज के दिन प्रपोज कर सकते हैं, जवाब में नब्बे प्रतिशत तक हाँ मिल सकती है। वहीं आज जिनका रिश्ता जो है आ रहा है, उनके जो रिश्ते हैं वो शादीशुदा ज़िंदगी में बदल सकते हैं। कोई रिश्ता आपको जच सकता है। साथ में आज घर परिवार की सुख सुविधाओं के प्रति आपकी प्राथमिकता भी रहेगी, यानी कि सबसे पहले आप घर परिवार के बारे में सोचते नजर आएंगे। लेकिन बच्चों की गतिविधियों पर नज़र रखना मत भूलेगा। बच्चे जो हैं शरारती, आज कुछ शरारत कर सकते हैं, जिससे कि जो है कुछ चीज़ें घर की तोड़फोड़ हो सकती है, नुकसान हो सकता है, ज़रा उनका भी ध्यान रखिएगा। वहीं आज स्वास्थ्य की बात करें तो मौसमी बीमारियों से सावधान रहना होगा क्योंकि मौसम बदल रहा है। त्वचा से रिलेटेड दिक्कतें आ सकती हैं, स्किन एलर्जी वगैरह या स्किन का जो है स्किन उतर सकती है पुराने वाली। आज जो है आपको तनाव की स्थितियां भी हो सकती हैं, अनिद्रा हो सकती है। बाकी लोगों का सेहत के लिहाज से दिन बहुत ही सुकून भरा रहेगा। साथ ही में आज काफ़ी समय से जो पुरानी चल रही बीमारियां थी वो भी आज ख़त्म हो जाएंगी। बहुत ही बढ़िया दिन रहेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको जो है सबसे पहले तो संतोष रखना चाहिए आज के दिन। इसके साथ ही अगर आप महालक्ष्मी या संतोषी माँ का जो व्रत वगैरह रखते हैं उससे भी बहुत ही फ़ायदा मिल सकता है आने वाले दिनों में। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।